Hello friends, welcome to AJIT Kr. आज की इस वीडियो में हम लोग HCF यानी कि महत्तम निकालना सीखेंगे। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। पिछले वीडियो में हम लोगों ने इन दो प्रश्नों को सॉल्व किया था, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो उसे एक बार ज़रूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, चालीस एवं चौंसठ का HCF ज्ञात करें। तो चलिए भाग विधि से इसका HCF ज्ञात करते हैं। तो देखिए इसमें जो बड़ी संख्या रहती है उसको हम अंदर में लिखते हैं और छोटी वाली संख्या को बाहर में लिखते हैं। चौंसठ देखिए चौंसठ इसमें बड़ा है, इसको हम अंदर में लिख देंगे और चालीस छोटा है, इसको हम बाहर में लिख देंगे। अब हम जैसे भाग को बनाते हैं उसी तरह से इसको सॉल्व करेंगे। देखिए हम चालीस का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि चौंसठ आ जाए या इससे थोड़ा कम आ जाए, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो अगर हम चालीस का पहाड़ा दो बार पढ़ते हैं तो चालीस दूना अस्सी आ जाता है, जो कि इससे ज़्यादा है, इसलिए हम चालीस का पहाड़ा एक बार ही पढ़ेंगे तो चालीस से कम चालीस हो जाएगा। अब हम चालीस को चौंसठ में से घटा लेंगे तो इसको घटाने पर ये चौबीस आ जाएगा। अब हम इस वाली संख्या को इसको अंदर में लिख देंगे। अब देखिए हम चौबीस का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि चालीस आ जाए या इससे थोड़ा कम, इससे ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो चौबीस का पहाड़ा अगर हम दो बार पढ़ेंगे तो चौबीस दूना अड़तालीस आ जाता है, जो कि इससे ज़्यादा है। तो चौबीस का पहाड़ा हम एक बार ही पढ़ेंगे तो चौबीस से कम चौबीस आ जाएगा। अब हम चौबीस को चालीस में से घटा लेंगे तो इसको घटाने के बाद ये सोलह बच जाएगा। अब हम इस वाली संख्या को इसको अंदर में लिख देंगे। अब देखिए हम सोलह का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि चौबीस आ जाए या इससे थोड़ा कम आ जाए। तो सोलह का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो सोलह दूना बत्तीस आ जाता है, जो कि इससे ज़्यादा है, इसलिए सोलह का पहाड़ा हम एक बार ही पढ़ेंगे तो सोलह कम सोलह आ जाएगा। अब हम सोलह को चौबीस में से घटा लेंगे तो इसको घटाने पर आठ बच जाएगा। अब हम सोलह को यहाँ पर अंदर में लिख देंगे। अब देखिए हम आठ का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि सोलह आ जाए, तो आठ का पहाड़ा अगर हम दो बार पढ़ते हैं तो सोलह आ जाता है और इसको घटाने के बाद ज़ीरो ज़ीरो आएगा, यानी कि ये कट जाएगा। तो देखिए जिस संख्या से हम लास्ट में भाग देते हैं वो संख्या हमारा HCF हो जाएगा। तो देखिए इसमें हम सबसे लास्ट में किस संख्या से भाग दिया गया है, तो इसमें सबसे लास्ट में आठ से भाग दिया गया है, तो इसका HCF हो जाएगा आठ। आठ ये इसका आंसर। तो चालीस एवं चौंसठ इसका HCF हो जाएगा आठ। चलिए एक और क्वेश्चन इसी टाइप का सॉल्व करते हैं जिससे कि आपको और अच्छा से समझ में आ जाए।
सेकेंड क्वेश्चन, दो सौ अट्ठासी तथा सात सौ बीस का HCF क्या होगा? तो चलिए इसका भी HCF निकालते हैं। जैसे कि हमने पहले प्रश्न को सॉल्व किया था उसी तरह से इसे भी सॉल्व करेंगे। बड़ी वाली संख्या को हम अंदर में लिख देंगे और छोटी वाली संख्या को हम बाहर में लिख देंगे। अब देखिए हम दो सौ अट्ठासी का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि सात सौ बीस आ जाए या इससे थोड़ा कम आ जाए। तो अगर हम दो सौ अट्ठासी का पहाड़ा तीन बार पढ़ते हैं तो तीन तिया नौ सौ, नौ सौ के करीब आ जाता है, इसलिए हम दो सौ अट्ठासी का पहाड़ा दो बार ही पढ़ेंगे। तो आठ दुना सोलह, आठ दुना सोलह, एक सत्रह का सात, हाथ में एक, दो दुना चार और एक पाँच। अब हम पाँच सौ छिहत्तर को सात सौ बीस में से घटा लेंगे, तो इसको घटाने के बाद ये आ जाएगा एक सौ चौवालीस। अब हम इस वाले संख्या को इसके अंदर में लिख देंगे। तो अब देखिए हम एक सौ चौवालीस का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि दो सौ अट्ठासी आ जाए। तो एक सौ चौवालीस का पहाड़ा अगर हम दो बार पढ़ेंगे तो दो सौ अट्ठासी आ जाएगा और इसको घटाएंगे तो ज़ीरो ज़ीरो आ जाएगा, यानी कि ये कट जाएगा। तो देखिए जिस संख्या से हम लास्ट में भाग दिए हैं वो संख्या हमारा HCF हो जाएगा। तो एक सौ चौवालीस से हम लास्ट में भाग दिए हैं तो ये हमारा HCF हो गया। तो दो सौ अट्ठासी तथा सात सौ बीस इसका HCF आ गया एक सौ चौवालीस। चलिए एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। थर्ड क्वेश्चन, एक सौ पच्चीस एवं सात सौ का HCF ज्ञात करें। तो चलिए इसका भी HCF ज्ञात करते हैं। तो हम सबसे पहले बड़ी वाली संख्या यानी कि सात सौ को अंदर में लिख देंगे और छोटी वाली संख्या यानी कि एक सौ पच्चीस को बाहर में लिख देंगे, कुछ इस टाइप से। अब देखिए हम एक सौ पच्चीस का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि ये सात सौ आ जाए या इससे थोड़ा कम आ जाए। तो अगर हम एक सौ पच्चीस का पहाड़ा पाँच बार पढ़ते हैं तो छः सौ पच्चीस आता है, जो कि इससे थोड़ा सा कम है। तो एक सौ पच्चीस का पहाड़ा अगर हम पाँच बार पढ़ते हैं तो पाँच पच्चीस का पाँच, हाथ में दो, पाँच दूना दस, बारह का दो, हाथ में एक, पाँच एक कम पाँच और एक छः। तो एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस आ गया। अब हम छः सौ पच्चीस को सात सौ में से घटा लेंगे तो ये पाँच और ये सात, पचहत्तर आ जाएगा घटाने के बाद। अब हम इस वाले संख्या को इसके अंदर में लिख देंगे।
तो अब देखिए हम पचहत्तर का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि 125 आ जाए। तो पचहत्तर का पहाड़ा अगर हम दो बार पढ़ते हैं तो पचहत्तर दुना डेढ़ सौ यानी कि 150 आ जाता है, जो कि इससे ज़्यादा है। तो इसलिए हम पचहत्तर का पहाड़ा एक बार ही पढ़ेंगे तो पचहत्तर एकम पचहत्तर आ जाएगा। अब हम पचहत्तर को 125 में से घटा लेंगे तो ये पाँच में से पाँच ज़ीरो और ये बारह में से सात जाएगा तो पाँच बच जाएगा, तो ये पचास आ गया। अब हम इस वाली संख्या को इसके अंदर में लिख देंगे। अब देखिए हम पचास का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि पचहत्तर आ जाए। तो पचास का पहाड़ा अगर हम दो बार पढ़ते हैं तो एक सौ आ जाता है, जो कि इससे ज़्यादा है। इसलिए हम पचास का पहाड़ा एक बार ही पढ़ेंगे तो पचास से कम पचास आ जाएगा। अब हम पचास को पचहत्तर में से घटा लेंगे तो इसके घटाने के बाद आ जाएगा पच्चीस। अब हम इस वाले संख्या को इसके अंदर में लिख देंगे। अब देखिए हम पच्चीस का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि पचास आ जाए। तो हम पच्चीस का पहाड़ा अगर दो बार पढ़ते हैं तो पचास आ जाता है और इसको घटाने के बाद ज़ीरो ज़ीरो यानी कि ये कट जाएगा। तो देखिए हम लास्ट में किस संख्या से भाग दिए हैं वो संख्या हमारा HCF हो जाएगा। तो हम लास्ट में पच्चीस से भाग दिए हैं तो हमारा HCF हो जाएगा पच्चीस। तो 125 एवं 700 इसका HCF आ गया पच्चीस। ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसका आंसर आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर भी करें। और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे भी इसी तरह की वीडियोस मिलती रहेगी। इसलिए प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।